आपने शायद हजारों घंटों तक कंप्यूटर माउस को यूज़ किया होगा और फिर भी क्या आपने कभी सोचा है कि यह कैसे काम करता है? असल में मॉडर्न कंप्यूटर माउस सात अलग टेक्नोलॉजीज का मर्जर है और कुछ इंजीनियस इंजीनियरिंग भी। इन सभी टेक्नोलॉजीज को गहराई से कवर करने में एक घंटे से अधिक का समय लगेगा, इसलिए इस वीडियो में हम केवल एक पर ध्यान केंद्रित करने जा रहे हैं, जो है इमेज सेंसर, और यह पता लगाने जा रहे हैं कि जब आप अपने माउस को माउस पैड पर इधर-उधर घुमाते हैं तो वास्तव में क्या होता है। उसके बाद हम गेमिंग माउस पर एक नज़र डालेंगे और देखेंगे कि कैसे कुछ माइस में पच्चीस हज़ार डीपीआई या डॉट्स पर इंच होते हैं, जबकि अन्य में केवल कुछ हज़ार होते हैं। बने रहें और चलिए शुरू करते हैं। इस माउस के नीचे हमारे पास इमेज एक्विजिशन सिस्टम है या आईएएस है, जो एक इंफ्रारेड एलईडी लेंसेज की एक पेयर और इमेज पिक्सल एरे से बना है। एलईडी द्वारा जनरेट की जाने वाली इंफ्रारेड लाइट लेंस से होकर गुजरती है और सीधे कंप्यूटर माउस के नीचे के सरफेस को रोशन करती है। इसके बाद इंफ्रारेड लाइट सरफेस से बाउंस करती है, दूसरे लेंस से गुजरती है, फिर एक छोटे से अपर्चर के माध्यम से और अंत में इस सोफिस्टिकेटेड इमेज पिक्सल एरे या इमेज सेंसर को हिट करती है, जो 1600 पिक्सल से बना होता है, जो 40 बाय 40 का होता है। यह महत्वपूर्ण है। आपका माउस माउस पैड या सरफेस के रंग या डिज़ाइन को कैप्चर नहीं करता है, बल्कि क्योंकि लाइट एक शैलो एंगल पर एमिट होती है, यह टेक्सचर या सरफेस के रेजेस और वैलीज को प्रकाशित करता है, जैसे रोलिंग हिल्स पर गिरते सनसेट की तरह। हिल्स के टॉप लाइट को पकड़ते और प्रतिबिंबित करते हैं और प्रकाशित होते हैं, लेकिन लाइट वैलीज तक नहीं पहुंच पाती और इस प्रकार वे डार्क रहते हैं। आपकी आंखों को सिर्फ एक समान काला माउस पैड या वुडन डेस्क दिखाई दे सकता है, लेकिन इंफ्रारेड लाइट के शैलो एंगल और लेंसेज के फोकस के कारण इमेज सेंसर एक टोपोग्राफिक रूप से और टेक्सचरल रूप से कॉम्प्लेक्स लैंडस्केप को कैप्चर कर पाता है। ध्यान दें कि यदि सरफेस बिना किसी इम्परफेक्शंस के पूरी तरह स्मूथ होता है, माउस उस पर काम करने के लिए संघर्ष करेगा। यही कारण है कि कुछ कंप्यूटर माउस ग्लास पर अच्छी तरह से काम नहीं करते। इसके अलावा 1600 पिक्सल्स वाला यह इमेज सेंसर केवल माउस के ठीक नीचे एक पेनी के साइज के वन बाय टू हंड्रेड हिस्से पर ही केंद्रित है। हालांकि महत्वपूर्ण यह है कि इमेज सेंसर हर एक सेकंड में सरफेस की 17,000 तस्वीरें लेता है और इस प्रकार यदि आप अपने माउस को माउस पैड पर टेंथ ऑफ अ सेकंड के लिए घुमाते हैं तो इमेज सेंसर उस क्विक मूव के दौरान लगभग 1700 तस्वीरें लेगा। और यहाँ इस टेक्नोलॉजी के लिए किकर है, आपका माउस इनमें से किसी भी इमेज को सेव नहीं करता है, बल्कि हर बार जब यह एक तस्वीर लेता है तो यह इसकी तुलना 59 माइक्रोसेकंड पहले लिए गए पिछले तस्वीर से करता है। माइक्रोचिप तब एक्स में परिवर्तन और वाई में परिवर्तन को निर्धारित करने के लिए दो इमेजेस के बीच के अंतर का उपयोग करता है, यानी कि आपने अपने माउस को कितनी दूर और किस दिशा में मूव किया वन बाय सेवनटीन थाउजेंड सेकेंड में या 59 माइक्रोसेकंड में।
आइए इस आइडिया के बारे में थोड़ा और पता लगाएँ। यदि हमारे पास सरफेस के टोपोग्राफिकल टेक्सचर की दो इमेजेस हैं जो 59 माइक्रोसेकंड्स के अंतर में ली गई हैं, माइक्रोचिप एक्स में परिवर्तन और वाई में परिवर्तन को वास्तव में कैसे निर्धारित करता है? खैर, इसे कैलकुलेट करने के लिए दो इमेजेस को माइक्रोचिप के एक हिस्से में भेजा जाता है, जिसे डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर कहा जाता है या संक्षेप में डीएसपी कहा जाता है, जहां क्रॉस कोरिलेशन नामक एल्गोरिदम एग्जीक्यूट किया जाता है। जैसा कि पहले उल्लेख किया गया है, प्रत्येक इमेज 40 बाय 40 पिक्सल से बनी है और प्रत्येक पिक्सल 0 और चार हज़ार पचानवे के बीच वैल्यू उत्पन्न करता है और इस विशेष पिक्सल को हिट करने वाले लाइट की इंटेंसिटी से संबंधित होता है। यहाँ हम प्रत्येक पिक्सल की हाइट से वैल्यू का प्रतिनिधित्व करते हैं। डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर या डीएसपी पहली इमेज लेता है और उसके ऊपर दूसरी इमेज को ओवरलैप करता है। इसके बाद डीएसपी दूसरी इमेज के इंडिविजुअल पिक्सल के सभी वैल्यूज को पहले से सब्ट्रैक्ट करता है और हमें एक नई इमेज मिलती है। प्रोसेसर फिर दूसरी इमेज को इधर-उधर शिफ्ट करता है और पहली इमेज को स्टेशनरी रखता है और दो इमेजेस के बीच का डिफरेंस कैलकुलेट करना जारी रखता है। और जब तक कि एक स्थिति नहीं मिल जाती जहां रिजल्टिंग इमेज मिनिमम होती है, मिनिमम रिजल्टेंट इमेज तक पहुंचने की पोजीशन में शिफ्ट की मात्रा हमें बताती है कि mouse one by seventeen thousand seconds के अंतर में ली गई दो लगातार इमेजेस के बीच कितनी दूर चला गया है। एक्स में बदलाव या वाई में बदलाव के लिए एक वैल्यू उत्पन्न करते हुए जिसे पिक्सल काउंट्स में मापा जाता है। 59 माइक्रोसेकंड्स बाद एक और इमेज कैप्चर की जाती है और processor same cross correlation algorithm perform करता है, लेकिन नई इमेज के साथ। और पिछली इमेज स्टेशनरी है, जिसके परिणाम स्वरूप वैल्यू का एक और सेट होता है। प्रोसेसर नई इमेजेस को कैप्चर करना जारी रखता है और क्रॉस कोरिलेशन एल्गोरिदम को 17 बार एग्जीक्यूट करता है। यह तब सभी वैल्यूज को जोड़ता है और हमें पता चलता है कि mouse एक मिलीसेकंड में कितनी बार मूव किया। एक मिलीसेकंड के लिए एक्स और वाई में या कंबाइंड चेंज को सिस्टम के यहाँ एक चिप पर भेजा जाता है, जो बदले में या तो यूएसबी ट्रांसीवर या ब्लूटूथ का उपयोग करके आपके कंप्यूटर को जानकारी रिले करता है। और इस तरह आपका mouse हर एक मिलीसेकंड की मूवमेंट को कैलकुलेट करता है। आइए अब गेमिंग माइस और नॉन गेमिंग माइस के बीच डिफरेंस को देखें। mouse का शार्पर लुकिंग शेप, एक अलग नंबर और बटन्स का लेआउट और एलईडी लाइट्स के अलावा पहला मुख्य डिफरेंस स्पेसिफाइड डीपीआई या डॉट्स पर इंच है। गेमिंग माइस में 12000 से 25000 के डीपीआई स्पेक्स होते हैं, जबकि नॉन गेमिंग माइस में 850 से 4000 डीपीआई के करीब होते हैं।
लेकिन सवाल यह उठता है कि डीपीआई वास्तव में क्या है? ठीक है, जब आप अपने mouse को दाईं ओर ले जाते हैं एक इंच से, आपका कर्सर स्क्रीन पर जितने भी यूनिट्स मूव करता है वह डॉट्स पर इंच की वैल्यू में आता है। 2000 के डीपीआई का अर्थ है कि आपका कर्सर mouse की प्रत्येक एक इंच की मूवमेंट के लिए 2000 यूनिट्स मूव करेगा। हालाँकि यह इमेज सेंसर और क्रॉस कोरिलेशन एल्गोरिदम से कैसे संबंधित है, जिसके बारे में हमने पहले बात की थी। ठीक है, मान लें कि इस 40 बाय 40 पिक्सल इमेज सेंसर में प्रत्येक पिक्सल की लंबाई और ऊंचाई 30 माइक्रोमीटर्स है, जो कुल मिलाकर 1.2 मिलीमीटर बाय 1.2 मिलीमीटर का स्क्वायर बनता है। अगर हम इस सेंसर के पिक्सल की लंबाई में एक इंच तक एक्स्ट्रापोलेट करते हैं, तब हमें लगभग 850 पिक्सल की आवश्यकता होगी, जो वास्तव में 850 का डीपीआई प्राप्त करेगा। हाई डीपीआई तक पहुँचने के लिए हमें मल्टीपल कट्स का उपयोग करके प्रत्येक होल या इंटीगर पिक्सल को सब डिवाइड करना पड़ेगा। आइए प्रत्येक पिक्सल लें और इसे सब डिवाइड करें 4x दिशा में और 4y दिशा में। प्रत्येक पिक्सल 25 सब पिक्सल में बदल जाता है और अब हमारे पास 850 डीपीआई सेंसर में 4250 का डीपीआई है। हालाँकि अगर हम प्रत्येक पिक्सल की प्रत्येक लंबाई के साथ 29 कट्स करते हैं तो हमें डीपीआई 25,500 के करीब मिलता है। ध्यान दें कि डीपीआई एक लीनियर यूनिट है, जबकि पिक्सल पर स्क्वायर इंच एक स्क्वायर यूनिट है। तो अब जब हमारे पास जनरल आइडिया है तो यह कैसे होता है? खैर, पूरे पिक्सल को सब पिक्सल्स में सब डिवाइड करने की एक सामान्य तकनीक को इंटरपोलेशन कहा जाता है और सरल वर्जन इस प्रकार है। यहाँ हमारे पास चार होल या इंटीगर पिक्सल्स हैं। प्रत्येक पिक्सल से टकराने वाले प्रकाश की तीव्रता के लिए एक वैल्यू के साथ और पहले की तरह प्रत्येक पिक्सल की हाइट वैल्यू के साथ साथ सरफेस की अप्रॉक्सीमेट टेक्सचरल टोपोग्राफी को रिप्रेजेंट करती है। इसके बाद हम एक्स दिशा में पिक्सल के दो सेट्स के टॉप के बीच एक लाइन खींचते हैं और फिर वाई दिशा में दो लाइंस के बीच लाइन खींचते हैं। फिर हम कितने सब पिक्सल्स चाहते हैं इस पर निर्भर करते हुए हम लाइंस को सब डिवाइड करते हैं। प्रत्येक इंटरसेक्शन पर हमारे पास एक नए इंटरपोलेटेड सब पिक्सल के लिए एक समान वैल्यू होता है। इसलिए जब आप अपने mouse की डीपीआई सेटिंग बदलते हैं तो आप वास्तव में जो बदल रहे हैं वह इस इंटरपोलेशन एल्गोरिदम में सब डिविजन्स की संख्या है। यहाँ हम एक बाइलिनियर इंटरपोलेशन दिखा रहे हैं। इसे बाइलिनियर कहा जाता है क्योंकि हम होल इंटीगर पिक्सल्स के बीच सीधी लाइन खींचते हैं। हालाँकि बाइक्यूबिक इंटरपोलेशन में जो थोड़ा अधिक मैथ्स का उपयोग करता है, उसका उपयोग एक स्मूदर टोपोग्राफी बनाने के लिए किया जा सकता है। गेमिंग माइस और नॉन गेमिंग माइस के बीच एक अतिरिक्त अंतर यह है कि गेमिंग माइस आमतौर पर कंप्यूटर को अपने मूवमेंट्स को रिपोर्ट करते हैं, एक सेकंड में एक हज़ार बार या हर मिली सेकंड में एक बार, जबकि नॉन गेमिंग माइस एक सेकंड में 120 बार डेटा भेजते हैं।
इसके अलावा हर सेकंड में लिए गए पिक्चर्स की संख्या, जिसे फ्रेम रेट कहा जाता है, सत्रह हज़ार है। केवल इतना अधिक तब होता है जब आप अपने mouse को तेज़ी से घुमा रहे हैं और जब आपका mouse बैटरी लाइफ को बचाने के लिए स्थिर होता है तो यह कम हो जाता है। ध्यान देने वाली एक महत्वपूर्ण बात यह है कि mouse की बहुत सारी वैरायटीज़ हैं और इस वीडियो में हमने 17,000 का फ्रेम रेट और 25,000 डीपीआई के रेजोल्यूशन के स्पेक्स को लिस्ट किया है, जो एक हाई एंड गेमिंग mouse के स्पेक्स हैं। स्पेक्स आमतौर पर 4000 फ्रेम पर सेकंड से 17000 तक होते हैं। 1000 डीपीआई से 25000 18 बाय 18 पिक्सल से 40 बाय 40 और रिपोर्टिंग रेट 100 से 1000 तक। इसके अलावा हमने एक mouse दिखाया जो इल्यूमिनेशन के लिए इंफ्रारेड एलईडी का उपयोग करता है, जबकि कुछ mouse लेजर का उपयोग करते हैं। पुराने mouse रेड एलईडी का उपयोग करते हैं और प्री हिस्टोरिक माइस एक बॉल का उपयोग करते हैं। ध्यान दें कि इस वीडियो की शुरुआत में हमने कहा था कि इस कंप्यूटर mouse के अंदर सात अलग अलग टेक्नोलॉजीज हैं और अब तक हमने केवल एक को ही कवर किया है। अगला वीडियो जिसे हम बनाने पर विचार कर रहे हैं वह स्क्रॉल व्हील पर है और हम इस व्हील स्पिनिंग को कितनी तेज़ी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर हम इस वीडियो पर तीस हज़ार से अधिक लाइक्स प्राप्त कर लेते हैं तो हम उस वीडियो को बनाना सुनिश्चित करेंगे। इस mouse के अंदर एक कॉम्प्लिकेटेड प्रिंटेड सर्किट बोर्ड या पीसीबी है और इसके बिना वायर्स का एक मैसी जंबल होगा जो संभवतः ठीक से काम नहीं करेगा। यदि आप अपने स्वयं के डिवाइस बनाना चाहते हैं तो आपको अपना स्वयं का पीसीबी बनाना होगा, जो कि काफ़ी उपयुक्त है क्योंकि यह वीडियो हमारे स्पॉन्सर पीसीबी वे द्वारा संभव बनाया गया था। पीसीबी वे आपके पीसीबी को कॉम्पिटिटिव प्राइसेस और इम्पेकेबल स्टैंडर्ड्स के साथ जल्दी से बना सकता है। वे पीसीबी असेंबली सर्विस भी प्रदान करते हैं, जहां वे पीसीबी को कंपोनेंट्स पॉपुलेट और सोल्डर करते हैं। नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक का उपयोग करके देखें। हमें विश्वास है कि भविष्य में इंजीनियरिंग एजुकेशन पर जोर देने की आवश्यकता होगी और इस सपने को समर्थन करने के लिए हम अपने सभी पैट्रियन और यूट्यूब मेंबरशिप स्पॉन्सर्स के आभारी हैं। यदि आप यूट्यूब मेंबरशिप्स या पैट्रियन पर हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। इसके अलावा लॉजिटेक को धन्यवाद जानकारी प्रदान करने, स्क्रिप्ट को रिव्यू करने और तोड़ने के लिए mouse प्रदान करने के लिए। साथ ही सब्सक्राइब करना, नीचे कमेंट करना और इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करना ना भूलें। यह है Branch Education. अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।